हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है EAGLE IAS the study zone में। साथियों, आज हो जनजातियों की सामाजिक और सांस्कृतिक विशेषताओं पर चर्चा करेंगे, तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले जनसंख्या के प्रतिशत के दृष्टिकोण से संथालों का 35 परसेंट, उरांवों का 19 परसेंट, मुंडाओं का 15 परसेंट और हो की संख्या 10.7 या 11 परसेंट है। तो जनसंख्या के दृष्टिकोण से हो जनजाति झारखंड की चौथी सबसे प्रमुख जनजाति है। प्रजातीय दृष्टिकोण से हो जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड वर्ग में रखा जाता है। इनकी भाषा हो ही है, जो कि मुंडा भाषा समूह की एक भाषा है या ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा के अंतर्गत आता है। हो भाषा की लिपि का लिपि का नाम वारंग चीती है, जिसका विकास कोल्हान के लोकोबोद्रो के द्वारा 1940 में किया गया था। लोकोबोद्रो के द्वारा कोल्हान के क्षेत्र में आदि संस्कृति विज्ञान संस्थान की स्थापना की गई थी। इसके अलावा इनकी कई रचनाएं पाई जाती हैं, जिनमें कोल रूल एक प्रमुख रचना है। चलिए अब बात करेंगे हो शब्द का क्या अर्थ है। हो शब्द का अर्थ होता है ह्यूमन या मानव। 90 परसेंट से भी हो जनजातियों में सरना धर्म के सरना धर्म को पालन किया जाता है। हो में शिक्षा शिक्षाओं का प्रतिशत काफ़ी कम पाया जाता है। पुरुषों का जो शिक्षा का प्रतिशत है यहाँ 44.7 परसेंट है। महिलाओं का जो शिक्षा प्रतिशत है वो 33.1 परसेंट है। ये 2011 के सेंसस के अनुसार है, जो कि झारखंड की जो एवरेज लिटरेसी रेट है अर्थात 66 परसेंट से भी काफ़ी कम है। चलिए अब बात करेंगे सामाजिक व्यवस्था को लेकर। हो का समाज पूर्व में मातृसत्तात्मक था, लेकिन आज ये पितृवंशी हो गया, अर्थात पुरुष प्रधान हो चुका है। हो में अधिकांश लोग कृषि कार्य करते हैं, कुछ भूस्वामी हैं, कुछ लेबर के द्वारा लेबर का कार्य किए जाते हैं और अब कुछ जो है खनन कार्यों में भी व्यस्त रहते हैं। हो समाज के विवाह संस्कारों की अगर बात करें तो यहाँ कई प्रकार के विवाह पाए जाते हैं, लेकिन उनमें आदि विवाह जो है काफ़ी प्रचलित है, जिसके तहत वर के द्वारा वधू के घर विवाह के लिए प्रस्ताव भेजे जाते हैं। यहाँ वधु मूल्य के लिए गोनोग या पोन शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। कई प्रकार के विवाह में एक विवाह है अंडी या ओपर तिपी, जिसे हरण विवाह कहा जाता है, और यहाँ से jpsc में प्रश्न पूछा गया था। इसके साथ साथ यहाँ प्राकृतिक शक्तियों या निर्जीव पदार्थों निर्जीव पदार्थों के साथ विवाह के भी उदाहरण प्राप्त होते हैं, जैसे सूर्य और चंद्रमा के साथ। साथ में यहाँ युवाओं को प्रशिक्षण दिया जाता है, अर्थात यहाँ युवा गृह पाए जाते हैं, जिससे गोती ओड़ा कहा जाता है। चलिए अब बात करेंगे धार्मिक जीवन को लेकर। हो का हो का जो हो जनजातियों के जो प्रमुख देवता है वो सिंह बोंगा है। इसके अलावा ग्राम देवताओं के लिए पाही बोंगा, पृथ्वी देवता के लिए ओटी बोरम और पहाड़ देवता के लिए मारंग बुरु जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। साथ में अब यहाँ के जो धार्मिक कार्य संपन्न किए जाते हैं उसे दिउरी कहा जाता है, अर्थात पूजा पाठ का जो कार्य है वो दिउरी के द्वारा संपन्न किया जाता है।
हो ज, हो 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 समाज में जो है अंधविश्वास, कई अंधविश्वास पाए जाते हैं, उनमें से एक डायन प्रथा भी पाया जाता है। आपने नाम सुना होगा छुटनी देवी महतो, जो कि सरायकेला खरसावां के है, जिन्होंने आजीवन संघर्ष किया था डायन प्रथा को लेकर और उन्हीं के कारण जो है 2021 में उन्हें पद्मश्री सम्मान दिया गया था। तो डायन प्रथा के विरुद्ध आज सरायकेला खरसावां के सामाजिक कार्यकर्ता जो है छुटनी महतो के द्वारा लड़ाई और संघर्ष अभी भी किया जा रहा है। चलिए अब बात करेंगे राजनीतिक व्यवस्था को लेकर। हो जनजातियों की जो प्राचीन पारंपरिक शासन व्यवस्था है जिसे मुंडा मानकी सिस्टम कहा जाता है, और इसमें प्राचीन इसमें भारत की प्राचीनतम प्रजातंत्र की झलक भी, प्रजातांत्रिक व्यवस्था की झलक भी प्राप्त होती है। अब इस शब्द का अगर हम संधि विच्छेद करें, अर्थात मुंडा और मानकी क्या है, तो मुंडा जो है ग्राम ग्राम प्रधान को मुंडा कहा जाता है, जिसके पास प्रशासनिक, न्यायिक और वित्तीय अधिकार प्राप्त है। वहीं कई गांवों के समूह को मिलाकर पीढ़ का निर्माण किया जाता है और पीढ़ के प्रमुख को मानकी कहते हैं। इस प्रकार मुंडा और मानकी के द्वारा गांव की समस्याओं का समाधान किया जाता है और विवादों का निपटारा किया जाता है, लगान को एकत्रित किया जाता है। तो ये थी मुंडा मानकी के सिस्टम। चलिए अब कोल्हान क्षेत्र, हो जनजातियों का जो संकेंद्रण है वो कोल्हान क्षेत्र में, मूल रूप से पश्चिमी सिंहभूम के क्षेत्र में, और इस क्षेत्र के कुछ और विशेषताओं की चर्चा भी कर ले। सत्रह सौ सड़सठ में पूर्वी ढालभूम के क्षेत्रों से ही अंग्रेजों का प्रवेश हुआ था झारखंड में पहली बार, और इस क्षेत्र में 1820 ईस्वी में जो है हो विद्रोह हमें देखने को मिला था। 1830 से लेकर 1832 तक ये क्षेत्र कोल विद्रोह और भूमिज विद्रोह से भी प्रभावित था, अर्थात गंगा नारायण के विद्रोह से भी प्रभावित था। बाद में 1833 के रेगुलेशन 13 के अनुसार इस क्षेत्र को साउथ वेस्ट फ्रंटियर एजेंसी घोषित कर दिया जाता है और इस साउथ वेस्ट फ्रंटियर एजेंसी के प्रथम एजेंट टू गवर्नर जो है थॉमस विल्किंसन थे। थॉमस विल्किंसन के द्वारा अठारह में विल्किंसन रूल दिया गया था और इन्होंने ही मुंडा मानकी प्रथा को न्यायिक और वित्तीय अधिकार दिए थे, अर्थात सारे पावर जो है इनके द्वारा ही दिया गया था। इसके साथ साथ अठारह में कोल्हान गवर्नमेंट स्टेट की भी जो है गठन किया गया था, अर्थात कोल्हान को अंग्रेजों के अधीन कर दिया गया था। तो ऐसे ही प्रमुख सूचनाओं के लिए हमारे साथ जुड़ना ना भूले EAGLE IAS the study zone में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।